नमस्कार, the cooking rack में आप सभी का स्वागत है। आपको अगर सुबह नाश्ते में सैंडविच खाना पसंद है तो हम आपके लिए लाए हैं मिक्स वेज आलू की सैंडविच। ये सैंडविच बहुत जल्दी बन जाती है, साथ में हेल्दी भी है और टेस्टी भी। आप इसे सैंडविच मेकर में भी बना सकते हैं और अगर आपके पास ये सैंडविच मेकर नहीं है तो इसे आप तवे पर भी बना सकते हैं। पहले बना लेते हैं स्टफिंग। तो पैन में डाल देंगे दो बड़े चम्मच तेल। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। तेल गरम होने पर डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा जब भुन जाएगा तब इसमें डालेंगे आधा बारीक कटा हुआ प्याज। साथ में डाल देंगे दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई। फ्लेम को हाई कर देंगे। प्याज को थोड़ी देर भून लेंगे कलर चेंज होने तक। प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें डालेंगे चार कली लहसुन और आधा इंच अदरक को हमने कूट लिया है। अदरक और लहसुन को थोड़ी देर भून लेंगे जब तक इसका कच्चापन न चला जाए। अदरक और लहसुन भुन गया है। अब इसमें डालेंगे एक चौथाई कप कटा हुआ बीन्स, एक चौथाई कप कटा हुआ गाजर, एक चौथाई कप कटा हुआ शिमला मिर्च और इसे भी थोड़ी देर भून लेंगे हाई फ्लेम पर। सब्जियों को हमें गलाना नहीं है, इनमें क्रंच होना चाहिए। सब्जियों को जब भूनकर सैंडविच बनाते हैं तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसमें डाल देंगे आधा कप बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी और इसे भी सब्जियों में मिक्स कर देंगे। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच सादा नमक, आधा चम्मच काला नमक। काला नमक से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्चा, एक चम्मच Chilli flakes. इन मसालों को सब्जियों में मिक्स करेंगे और इसमें तुरंत डाल देंगे आलू। तो दो बड़े आलू को हमने उबाल कर छील कर मैश कर लिया है, इसे डाल देते हैं। आलू को सब्जियों में मिक्स करते हुए दो मिनट तक भून लेंगे। आप चाहें तो उबले आलू में सारी सब्जियों को बारीक काट कर मसाले मिक्स करके सैंडविच बना सकते हैं, पर इस तरह भून कर बनाएंगे तो बहुत टेस्टी बनेगा। आलू भून गया है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच Pavbhaji Masala, दो बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अगर आपके पास Pavbhaji Masala नहीं है तब इसमें आप डालें एक चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच आमचूर पाउडर। ये मसाला तैयार है। फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल में। इसे ठंडा होने देंगे। इतने आलू में आपका चार सैंडविच बन जाएगा। यहाँ पर हमने लिया है चार Brown bread का स्लाइस। आप चाहे तो वाइट ब्रेड से इसे बना सकते हैं। अब इसके ऊपर डाल देंगे थोड़े से चिली सॉस। आप चाहें तो इसकी जगह हरा धनिया की चटनी लगा सकते हैं या पहले Butter लगा लें फिर सॉस या चटनी लगाएं। अब इसके ऊपर लगाएंगे आलू का मिश्रण जो हमने भूनकर रखा है। आलू आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा लगा सकते हैं।
आलू को अच्छे से फैला लेंगे। तो दोनों ब्रेड पर हमने आलू लगाकर अच्छे से फैला लिया है। अब लेते हैं दूसरा ब्रेड का स्लाइस और इसके ऊपर लगाएंगे टमाटो सॉस। आप, आप चाहें तो ही सॉस लगाएं, नहीं तो आप बिना सॉस के भी इस सैंडविच को बना सकते हैं। दोनों ब्रेड के ऊपर हमने टमाटो सॉस लगा लिया है। अब इसे रखते हैं आलू लगे ब्रेड के ऊपर और इसके ऊपर लगाएंगे Butter. Butter आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा लगा सकते हैं और आप Butter की जगह तेल भी लगा सकते हैं। दोनों सैंडविच के ऊपर हमने Butter लगा लिया है। इस सैंडविच को हम सेकेंगे सैंडविच मेकर में। स्विच को हमने ऑन कर दिया है, रेड लाइट जल गया है। अब इसके अंदर रखते हैं सैंडविच। जो जिधर हमने Butter लगाया है उसे रखेंगे नीचे के तरफ और इसके ऊपर लगाएंगे Butter. Butter लगाकर सैंडविच सेकने से सैंडविच बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनता है। इसे बंद करके लॉक कर देंगे। तो अभी इसमें ग्रीन लाइट नहीं जला है। जब सैंडविच तैयार होगा तब इसमें ग्रीन लाइट जल जाएगा। ग्रीन लाइट जल गया है मतलब हमारा सैंडविच तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी, बहुत अच्छा सैंडविच सिका है। अब दोनों सैंडविच को निकाल लेंगे एक प्लेट में और स्विच को ऑफ कर देंगे। आप बहुत आसानी से इस सैंडविच मेकर में सैंडविच बना सकते हैं। बाकी के सैंडविच को सेक लेते हैं तवे पर। इस ब्रेड पे हमने आलू और सॉस लगाकर सैंडविच तैयार कर लिया है। इसके ऊपर Butter नहीं लगाएंगे क्योंकि इसे हम तेल लगाकर सेकेंगे। तवे पर थोड़ा सा तेल डालेंगे और इसके ऊपर सैंडविच को रख देंगे। फ्लेम को स्लो रखेंगे और अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डालेंगे और इसे दबा दबा कर स्लो फ्लेम पर क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। जब ये एक साइड क्रिस्पी हो जाएगा तब इसे पलट देंगे और इसे दबाकर दूसरी साइड भी क्रिस्पी कर लेंगे। तो इस तरह आप तवे पर भी सैंडविच को अच्छे से बना सकते हैं। दोनों साइड सैंडविच क्रिस्पी हो गया है। अब इसे निकाल लेते हैं तवे से और फ्लेम को बंद कर देंगे। सैंडविच को रखेंगे चॉपिंग बोर्ड पर और इसे बीच से कट कर लेंगे। ये सैंडविच बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही अच्छा बना है। जो हमने तवे पर सेका था सैंडविच उसे भी कट कर लेते हैं। ये भी बहुत ही क्रिस्पी बना है। इस तरह आप सैंडविच मेकर में या तवे पर किसी पर भी सैंडविच को सेक कर बना सकते हैं। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। सैंडविच को सर्व कर देते हैं। आप इसे सुबह शाम के नाश्ते में बनाएं या बच्चों को टिफ़िन में भी बना कर दे सकते हैं। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं क्योंकि हमने दोनों सॉस इसमें लगाया है। आपको पसंद हो तो इसे हरी धनिया की चटनी, टमाटो सॉस, चिल्ली सॉस किसी के भी साथ खाएं। खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप इस आलू के मसाले को एक दिन पहले बनाकर फ्रिज में रख दें, दूसरे दिन निकालें, इसे ब्रेड में लगाकर सैंडविच सेक ले तो आपका सैंडविच बहुत जल्दी तैयार हो जाएगा। आप भी इस सैंडविच को बनाइए। बनाने के बाद रेसिपी पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।